हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT KE BAZAAR पर। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NHPC के शेयर के ऊपर। दोस्तों, जो शेयर काफ़ी टाइम से आप कह सकते हैं गिरावट की चपेट में था, वो अब फिर तेज़ी में लौटता हुआ देखने को मिल रहा है। क्या फिर छियालीस रुपए के पार आपको शेयर निकलता हुआ देखने को मिलेगा? क्या फिर आपको जो अच्छी तेज़ी के दिन थे वापस शेयर में लौटते हुए देखने को मिलेंगे? सारी जो जानकारी है वो आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके जरूर जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आज के मार्केट के अगर अपन हालात देखें तो सेंसेक्स 390 पॉइंट्स ऊपर, निफ्टी 112 पॉइंट्स ऊपर, बैंक निफ्टी 222 पॉइंट्स ऊपर और निफ्टी मिड कैप इंडेक्स 161 पॉइंट्स ऊपर। तो ओवरऑल आज मार्केट में काफ़ी अच्छी तेज़ी का दिन था। वहीं NHPC की बात करें तो 27 मिलियंस की वॉल्यूम दोस्तों आपको NHPC के काउंटर में आती हुई देखने को मिली है। एक रुपये दस पैसे ये शेयर बढ़ता हुआ देखने को मिला है, लगभग 2.7% का इजाफा आपको इस काउंटर में आता हुआ देखने को मिला है। अगर अपन स्टॉक के दिन की रेंज की बात करें तो चालीस रुपये सत्तर पैसे का प्रीवियस क्लोज था एंड आप देख सकते हैं आज फोर्टी टू फिफ्टी तक का हाई शेयर लगाता हुआ देखने को मिला है। 47 का दोस्तों स्टॉक का आप कह सकते हैं कि फिफ्टी वीक हाई है और आई थिंक सो जिस हिसाब से हर दिन ये शेयर बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, डेफिनेटली अपने बावन हफ्तों के हाई को ये बहुत जल्द क्रॉस करता हुआ देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर अपन कंपनी की स्टैटिस्टिक्स की बात करें, 10 की कंपनी की फेस वैल्यू है, 57% का कंपनी का आप एवरेज डिलीवरी परसेंटेज है, एवरेज वॉल्यूम 10 मिलियन की है, डिविडेंड यील्ड 4 की है एंड सेक्टर पी 43 की है, मार्केट कैपिटलाइजेशन 42,000 करोड़ की है। एंड डेफिनेटली दोस्तों जिस हिसाब से ये काउंटर चल रहा है, डेफिनेटली आपको यहाँ से आपको शानदार मूवमेंट देखने को मिल सकता है। वही कंपनी के रिटर्न्स की बात करें तो एक मंथ में 2.56% का तेज़ी, वन वीक में 7% की तेज़ी और थ्री मंथ्स में 0.24% की तेज़ी। तो ओवरऑल पास तीन महीनों में स्टॉक ने इतना कोई अच्छा तेज़ी नहीं किया है। ओवरऑल स्टॉक आपको फ्लैट ही रहता हुआ देखने को मिला है। लेकिन अगर अपन देखें म-, एक साल में 34% की तेज़ी, दो साल में 72% की तेज़ी, तीन साल में 73% की तेज़ी। तो लॉन्ग टर्म में दोस्तों कंपनी ने अच्छा रिटर्न दिया है, बट आई थिंक सो जिस हिसाब से स्टॉक कंसोलिडेशन कर रहा था पिछले कुछ दिनों से और ब्रेकआउट्स आने लगे इस हफ्ते से, तो ये ब्रेकआउट डेफिनेटली दोस्तों 46 तक जाते हुए देखने को मिलेंगे। वहीं डिलीवरी की बात करें तो 48% की डिलीवरी यस्टरडे आती हुई देखने को मिली है। आज दोस्तों डिलीवरी परसेंटेज नहीं आता हुआ देखने को मिला है, बट आज 30 मिलियंस की वॉल्यूम एनएसई प्लस बीएसई में इस काउंटर में होती हुई देखने को मिली है। वहीं अगर अपन फोरम सेंटीमेंट की बात करें तो 100% लोग बुलिश है। दैट मीन्स रिटेलर्स का जो साथ है वो स्टॉक में हमेशा रहता हुआ देखने को मिल रहा है और यहाँ से रिटेलर्स ये मानते हैं कि स्टॉक में अप ट्रेंड जो है वो आपको जारी रहता हुआ देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं स्टॉक के इंट्राडे के चार्ट्स पर और कल के एंड लॉन्ग टर्म के टारगेट्स पर चर्चा करते हैं।
तो फ्रेंड्स स्टॉक की अगर अपन चार्ट देखें तो मैंने मंथ्स के चार्ट्स खोले और लगभग दोस्तों वो नवंबर का टाइम था 2022 में, जब काउंटर आप लगभग 4695 का जो स्टॉक ने हाई लगाया था, उसके बाद गिरावट जो हुई है स्टॉक की लगभग दोस्तों 36 तक शेयर किया है एंड अब अगेन स्टॉक रिकवरी कर रहा है और अब हायर साइड पर 45 rupees will be a major resistance. If stock crosses 45 definitely 47 50 तक के टारगेट आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं तो 45 के लेवल को वॉच करिएगा। अगर 45 का लेवल ये आने वाले टाइम में तोड़ता है देन डेफिनेटली 47 50 तक के भी लेवल्स आपको NHPC के काउंटर में देखने को मिल सकते हैं। इंट्राडे की अगर अपन बात करें कल तो मुझे लगता है कि थोड़ा वेट करेंगे। 42 के जोन्स तक अगर शेयर आएगा, 42 या तो 4190 तक के जोन्स पर अगर शेयर आए तो जरूर आप इंट्राडे में बाय करके चले। और इंट्राडे में मेरा जो टारगेट होगा वो होगा 4330 का। तो तिरालीस रुपये तीस पैसे तक के टारगेट्स के साथ आप खरीदारी करके चल सकते हैं NHPC के काउंटर में। ओवरऑल काउंटर काफी बढ़िया है, यहां से तेजी जो है आपको डेफिनेटली इस काउंटर में देखने को मिल सकती है। दोस्तों एट फॉर वीडियो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों thank you for watching this video.